मैं फिल्म का खलनायक हूँ, दिवाकर नाम है इस केरेक्टर का, बहुत ही जमीन से उठा हुआ आदमी है, बहुत ही महनो कांक्षी है, जब उसको उचाहियों पर उठना चाहता है, जब उसके सामनी चॉइस आती है कि उसको क्या करना चाहिए तो वो पॉलिटिक्स अपनाता ह तो एक साधारन कारकरता बनता है, उसके बाद साधारन कारकरता से अपनी महन से वो एमेले बनता है, पर एमेले बनने के बाद जब वो पॉलिटिक्स के अंदर जो पॉलिटिक्स होती है, जिसे आदमी उचाहियां हासिल करता है, क्या क्या हथकंदे वो अपनाता है, ये सब जब वो देखता है तो उसके मन में भी जिग्यासा होती है कि मैं भी क्यों ना इसे के साम दाम दंडवेद हरतरे के तरीके अपना हूँ और मुझाईयां हासिल करूं पॉलिक्स में तो फिर ये जिससे एक चेस्स प्लेयर होता है कौन सा मोहरा काप चलना है किसका इस्तमाल कहा करना है इस तरह से जर्नलिस्ट का बहुत किसमाल करता है ड़कियों के इस्तमाल करता है और फाइनली वो छीफ मिनिस्सर बंता है ये इसकी पूरी जर्नी है इस केरेक्टर थैब स्धिक्ली हमने देख आप अमस्व इसका वी जलन के किश्टाा स्कुरण प्संद करताогодikuria है वजह है कि मैं हमेशा फरस्ट रो में रहना चाहता था और फरस्ट रो में हिंदी फिल्मों में hero, heroine और villain सिर्फ ये तीनी characters होते हैं जो फरस्ट रो के होते हैं और बाकि जो और दूसरे characters होते हैं वो एक fillers के तौर पर फिल्मों में इस्तेमाल होते हैं तो इस वज़े से मैंने बाइच चोईस ख़लनाएं की अपनाई है मैं रियल लाइप में ख़लनाएंक नहीं हूँ मैं बिलकुल उल्टा हूँ यह तो वो बताएंगे जो मेरे साथ में जुड़े हुए है कि मैं कैसा हूँ बहराल रियल लाइप में और यह लाइप में बहुत फ़लनाएंक अंतर होते हैं मैं और इशन में जाता नहीं सेलेक्ट होने के लिए लोग मज़े बुलाते हैं कलनाई की कराने के लिए इसा है ठीक है? ओके